C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। विज्ञान की ध्वनि पाठ्यपुस्तक, कक्षा आठ।
ऑडियो बुक विज्ञान, कक्षा आठ, अध्याय चौदह, विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव, पृष्ठ 172 से पृष्ठ एक सौ तिरासी तक। तो आइए सुनते हैं अध्याय चौदह, विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव, पृष्ठ एक सौ बहत्तर। आपके अभिभावकों ने संभवतः आपको ये चेतावनी दी होगी कि गीले हाथों से किसी भी वैद्युत साधित्र को न छुएँ। परंतु क्या आप जानते हैं कि गीले हाथों से किसी वैद्युत साधित्र को छूना क्यों खतरनाक है? हम पहले ही सीख चुके हैं कि जो पदार्थ अपने से होकर विद्युत धारा को प्रवाहित होने देते हैं, वे विद्युत के Suchalak अर्थात अच्छे चालक होते हैं। इसके विपरीत जो पदार्थ अपने से होकर विद्युत धारा को आसानी से प्रवाहित नहीं होने देते, वे विद्युत के Heen Chalak होते हैं। कक्षा छह में ये जाँच करने के लिए कि कोई पदार्थ अपने से विद्युत धारा को प्रवाहित होने देता है या नहीं, हमने एक संपरीक्षित्र यानी टेस्टर बनाया था। क्या आपको याद है कि इसे सुनिश्चित करने में संपरीक्षित्र ने हमारी किस प्रकार सहायता की थी? हमने देखा था कि धातुएँ जैसे तांबा तथा एल्यूमीनियम विद्युत का चालन करते हैं, जबकि कुछ पदार्थ जैसे रबड़, प्लास्टिक तथा लकड़ी विद्युत का चालन नहीं करते। तथापि अभी तक हमने अपने संपरीक्षित्र टेस्टर से केवल उन पदार्थों की जाँच की थी जो ठोस अवस्था में थे। लेकिन द्रवों के प्रकरण में क्या होता है? क्या द्रव भी विद्युत चालन करते हैं? आइए ज्ञात करें। पहेली तथा बूझो आपको स्मरण कराना चाहते हैं कि हमें प्रयोग करते समय कभी भी मुख्य तारों, मेन्स अथवा जनित्र या प्रतिपक यानी इन्वर्टर से विद्युत आपूर्ति नहीं करनी चाहिए। यहाँ सुझाए सभी क्रियाकलापों में केवल विद्युत सेल का ही उपयोग करना चाहिए। इस पृष्ठ पर सबसे नीचे चित्र 14.1 दर्शाया गया है। ये एक संपरीक्षित्र है। इस चित्र में विद्युत के Suchalak तथा Heen Chalak दोनों को दिखाया गया है।
चौदह दशमलव एक। क्या द्रव विद्युत चालन करते हैं? ये जाँच करने के लिए कि द्रव अपने से होकर विद्युत धारा को प्रवाहित होने देते हैं या नहीं, हम उसी संपरिक्षेत्र चित्र चौदह दशमलव एक का प्रयोग कर सकते हैं। तथापि अब हम सेल के स्थान पर Batterry का उपयोग करेंगे। संपरिक्षेत्र का उपयोग करने से पहले हम ये भी परीक्षण करेंगे कि वो कार्य कर रहा है या नहीं। पृष्ठ एक सौ तिहत्तर। क्रियाकलाप चौदह दशमलव एक। संपरिक्षेत्र के सिरों को क्षण भर के लिए एक दूसरे से स्पर्श कराइए। ऐसा करते ही संपरिक्षेत्र का परिपथ पूरा हो जाता है और बल्ब दीप्त हो जाना चाहिए। तथापि यदि बल्ब दीप्त नहीं होता तो इसका अर्थ है कि संपरिक्षेत्र कार्य नहीं कर रहा है। क्या आप इसके संभावित कारण बता सकते हैं? क्या यह संभव है कि तारों के संयोजन शिथिल हों या बल्ब फ्यूज हो गया हो अथवा आपके सेल बेकार हो गए हों? जाँच कीजिए कि सभी संयोजन कसे हुए हैं या नहीं। यदि संयोजन पहले से ही कसे हुए हैं तो बल्ब को बदल दीजिए। अब फिर जाँच कीजिए कि संपरिक्षेत्र कार्य कर रहा है या नहीं। यदि ये अब भी कार्य नहीं कर रहा है तो सेलों को बदल दीजिए। इस प्रकार जब संपरिक्षेत्र भली भांति कार्य करने लगे तो इसका उपयोग विभिन्न द्रवों का परीक्षण करने के लिए कर सकते हैं। चेतावनी। अपने संपरिक्षेत्र की जाँच करते समय इसके तारों के स्वतंत्र सिरों को केवल कुछ क्षणों से अधिक स्पर्श न कराएँ, अन्यथा Batterry के सेल अत्यंत शीघ्रता से समाप्त हो जाएँगे। क्रियाकलाप चौदह दशमलव दो। बेकार फेंकी गई बोतलों के प्लास्टिक या रबड़ के कुछ ढक्कन एकत्र करके उन्हें साफ़ करिए। एक ढक्कन में एक चाय के चम्मच के बराबर नींबू का रस या सिरका उड़े लिए। अपने संपरिक्षेत्र को इस ढक्कन के समीप लाकर उसके सिरों को नींबू के रस या सिरके में डुबोइए। चित्र चौदह दशमलव दो। ध्यान रखिए कि दोनों सिरे परस्पर एक सेंटीमीटर से अधिक दूरी पर न हों, लेकिन इसी के साथ साथ वे एक दूसरे को स्पर्श भी न करें। क्या संपरिक्षेत्र का बल्ब दीप्त होता है? क्या नींबू का रस या सिरका विद्युत का चालन करता है? नींबू के रस या सिरके को आप Suchalak या Heen Chalak में से किस वर्ग में रखेंगे? चित्र चौदह दशमलव दो।
इस चित्र में नींबू के रस अथवा सिरके में विद्युत चालन का परीक्षण दिखाया गया है। जब संपरीक्षित्र के दोनों सिरों के बीच का द्रव अपने से विद्युत धारा को प्रवाहित होने देता है तो संपरीक्षित्र का परिपथ पूरा हो जाता है। परिपथ में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तथा बल्ब दीप्त हो जाता है। जब कोई द्रव विद्युत धारा को अपने से प्रवाहित होने नहीं देता तो संपरीक्षित्र का परिपथ पूरा नहीं होता तथा बल्ब दीप्त नहीं होता। कुछ स्थितियों में द्रव के चालक होने पर भी संभव हो सकता है कि बल्ब दीप्त न हो। ऐसा क्रियाकलाप 14.2 में भी हो सकता है। इसका क्या कारण हो सकता है? क्या आपको याद है कि बल्ब से विद्युत धारा प्रवाहित होने पर वो दीप्त क्यों होता है? विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव के कारण बल्ब का तंतु उच्च ताप तक गर्म होकर दीप्त हो जाता है। तथापि यदि परिपथ में विद्युत धारा दुर्बल है तो तंतु पर्याप्त गर्म न हो पाने के कारण दीप्त नहीं हो पाता। अब आप ये जानना चाहेंगे कि किसी परिपथ में विद्युत धारा दुर्बल कब होती है? पृष्ठ 174। यद्यपि कोई पदार्थ विद्युत का चालन कर सकता है, परंतु यह संभव है कि वो धातु की भांति आसानी से विद्युत का चालन न कर पाता हो, जिसके कारण संपरीक्षित्र का परिपथ तो पूरा हो जाता है, लेकिन फिर भी इसमें प्रवाहित विद्युत धारा बल्ब को दीप्त करने के लिए दुर्बल हो सकती है। क्या हम कोई ऐसा अन्य संपरीक्षित्र बना सकते हैं जो दुर्बल धारा को भी संसूचित कर सके? एक अन्य संपरीक्षित्र बनाने के लिए आप विद्युत धारा के किसी अन्य प्रभाव का उपयोग कर सकते हैं। क्या आपको याद है कि विद्युत धारा चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न करती है? जब किसी तार में विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो उसके पास रखी चुंबकीय सुई पर क्या प्रभाव पड़ता है? विद्युत धारा के बहुत दुर्बल होने पर भी चुंबकीय सुई में विक्षेप देखा जा सकता है। क्या हम विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव का उपयोग करके कोई संपरीक्षित्र बना सकते हैं? आइए क्रियाकलाप 14.3 द्वारा पता लगाएँ। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे चित्र 14.3 दिखाया गया है। इसमें कुछ LED दिखाए गए हैं।
आप चित्र 14.2 के संपरीक्षित्र में विद्युत बल्ब के स्थान पर LED, प्रकाश उत्सर्जक डायोड, चित्र 14.3 का उपयोग कर सकते हैं। LED दुर्बल विद्युत धारा प्रवाहित होने पर भी दीप्त होता है। LED के साथ दो तार जुड़े होते हैं। इन तारों को लीड्स कहते हैं। एक तार दूसरे की अपेक्षा थोड़ा लंबा होता है। याद रखिए कि LED को किसी परिपथ में जोड़ते समय इसके लंबे तार को सदैव Batterry के धन टर्मिनल से तथा छोटे तार को Batterry के ऋण टर्मिनल से जोड़ते हैं। क्रियाकलाप चौदह दशमलव तीन। माचिस की खाली डिबिया से ट्रे निकालिए। ट्रे पर चित्र में दर्शाए अनुसार एक विद्युत तार के कुछ फेरे लपेटिए। ट्रे के भीतर एक छोटी चुंबकीय सुई रखिए। अब तार के एक स्वतंत्र सिरे को Batterry के एक टर्मिनल से जोड़िए। तार के दूसरे सिरे को स्वतंत्र छोड़ दीजिए। तार का एक दूसरा टुकड़ा लेकर Batterry के दूसरे टर्मिनल से उसे जोड़िए। चित्र चौदह दशमलव चार। इस चित्र में एक अन्य संपरीक्षित्र को दर्शाया गया है। दोनों तारों के स्वतंत्र सिरों को क्षण मात्र के लिए एक दूसरे से स्पर्श कराइए। चुंबकीय सुई को तुरंत विक्षेप दिखाना चाहिए। आपका तार के दो स्वतंत्र सिरों वाला संपरीक्षित्र तैयार है। अब इस संपरीक्षित्र का उपयोग करके क्रियाकलाप चौदह दशमलव दो को दोहराइए। क्या संपरीक्षित्र के स्वतंत्र सिरों को नींबू के रस में डुबोते ही आपको चुंबकीय सुई में विक्षेप दिखाई देता है? संपरीक्षित्र के सिरों को नींबू के रस से बाहर निकालिए। उन्हें पानी में डुबोइए और पोंछकर सुखाइए। इस क्रियाकलाप को अन्य द्रवों जैसे टोंटी का पानी, वनस्पति तेल, दूध, शहद आदि के साथ दोहराइए। प्रत्येक द्रव का परीक्षण करने के पश्चात संपरीक्षित्र के सिरों को जल में धोकर तथा पोंछकर सुखाना अवश्य याद रखिए। प्रत्येक स्थिति में देखिए कि चुंबकीय सुई विक्षेप दर्शाती है अथवा नहीं। अपने प्रेक्षणों को सारणी चौदह दशमलव एक में अंकित कीजिए।
पृष्ठ 175। इस पृष्ठ पर सबसे ऊपर सारणी 14.1 दर्शाई गई है, जिसका शीर्षक है Suchalak अथवा Heen Chalak द्रव। इस सारणी में चार मुख्य शीर्षक हैं: क्रम संख्या, पदार्थ, चुंबकीय सुई विक्षेप दर्शाती है, हाँ या नहीं, Suchalak या Heen Chalak. क्रम संख्या एक, नींबू का रस। चुंबकीय सुई विक्षेप दर्शाती है, हाँ। ये अच्छा Chaalak है। क्रम संख्या दो, सिरका। क्रम संख्या तीन, टोंटी का पानी। क्रम संख्या चार, वनस्पति तेल। क्रम संख्या पाँच, दूध। क्रम संख्या छह, शहद। इन सभी पदार्थों के सामने के बक्से खाली हैं। क्रम संख्या सात से लेकर दस के सामने जो बक्से हैं वे भी खाली हैं। सारणी चौदह दशमलव एक से हम देखते हैं कि कुछ द्रव विद्युत के Suchalak हैं तथा कुछ Heen Chalak हैं। पहेली और बूझो ने कहा, जब संपरीक्षित्र के स्वतंत्र सिरे एक दूसरे को नहीं छूते हैं, संभव है कि उनके बीच में वायु हो। पहेली को ज्ञात है कि वायु विद्युत की Heen Chalak है, परंतु उसने ये भी पढ़ा है कि तड़ित के समय वायु से विद्युत धारा प्रवाहित हो जाती है। वो ये जानना चाहती है कि क्या हर अवस्था में वायु विद्युत की Heen Chalak होती है। इसी से प्रेरित होकर बूझो भी ये जानना चाहता है कि क्या हीन चालकों की श्रेणी में रखे अन्य पदार्थ भी विशेष परिस्थितियों में अपने में से विद्युत को प्रवाहित होने देते हैं। वास्तव में विशेष परिस्थितियों में अधिकांश पदार्थ विद्युत धारा का चालन कर सकते हैं। यही कारण है कि पदार्थों को चालकों तथा विद्युत रोधियों के रूप में वर्गीकृत करने की अपेक्षा अच्छे चालकों, सुचालकों तथा हीन चालकों के रूप में वर्गीकृत करने को अधिक मान्यता दी जाती है। हमने टोंटी के पानी द्वारा विद्युत चालन का परीक्षण किया है। आइए अब आसुत जल द्वारा विद्युत चालन का परीक्षण करते हैं। क्रियाकलाप चौदह दशमलव चार। एक स्वच्छ तथा सूखे प्लास्टिक या रबड़ के ढक्कन में लगभग दो चाय के चम्मच के बराबर आसुत जल भरिए। आप आसुत जल को अपने विद्यालय की प्रयोगशाला से प्राप्त कर सकते हैं।
आप किसी दवाई की दुकान या डॉक्टर या नर्स से भी आसुत जल ले सकते हैं। संपरीक्षित्र का उपयोग करके परीक्षण कीजिए कि आसुत जल विद्युत चालन करता है अथवा नहीं। आप क्या पाते हैं? क्या आसुत जल विद्युत चालन करता है? अब एक चुटकी साधारण नमक लेकर इसे आसुत जल में घोलिए, फिर परीक्षण कीजिए। इस बार आप क्या निष्कर्ष निकालते हैं? जब हम आसुत जल में नमक घोलते हैं तो नमक का घोल हमें प्राप्त होता है। ये विद्युत का अच्छा चालक है। जो जल हमें नलों, हैंडपंपों, कुओं, तालों आदि से प्राप्त होता है, वो शुद्ध नहीं होता। इसमें अनेक लवण घुले हो सकते हैं। खनिज लवणों की थोड़ी मात्रा इसमें प्राकृतिक रूप से विद्यमान होती है, इसलिए ये जल विद्युत का Suchalak होता है। इसके विपरीत आसुत जल लवणों से मुक्त होने के कारण Heen Chalak होता है। पृष्ठ 176। पहेली ने कहा, जल में थोड़ी मात्रा में प्राकृतिक रूप से विद्यमान खनिज लवण मानव स्वास्थ्य के लिए लाभदायक होते हैं, परंतु ये लवण जल को चालक बना देते हैं, इसीलिए हमें वैद्युत साधित्रों का उपयोग कभी भी गीले हाथों से अथवा गीले फर्श पर खड़े होकर नहीं करना चाहिए। हमने देखा कि जब साधारण लवण को आसुत जल में घोला जाता है तो ये उसे अच्छा चालक बना देता है। वे कौन से अन्य पदार्थ हैं जो आसुत जल में घुलने पर इसे चालक बना देते हैं? आइए पता लगाएँ। चेतावनी, अगले क्रियाकलाप को केवल अपने अध्यापक, माता-पिता या अभिभावक अथवा किसी वयस्क व्यक्ति की देखरेख में करिए, क्योंकि इसमें अम्ल का प्रयोग सम्मिलित है। क्रियाकलाप 14.5। बोतलों के प्लास्टिक या रबड़ के तीन स्वच्छ ढक्कन लीजिए। प्रत्येक में लगभग दो चाय के चम्मच के बराबर आसुत जल भरिए। एक ढक्कन के आसुत जल में कुछ बूंदें नींबू के रस या तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की मिलाइए। अब दूसरे ढक्कन के आसुत जल में कास्टिक सोडा या पोटेशियम आयोडाइड जैसे क्षारक की कुछ बूंदें मिलाइए। तीसरे ढक्कन के आसुत जल में थोड़ी सी चीनी डालकर घोलिए। परीक्षण कीजिए। इन विलयनों में से कौन सा विलयन विद्युत का चालन करता है और कौन सा नहीं।
आपको क्या परिणाम प्राप्त होते हैं? विद्युत चालन करने वाले अधिकांश द्रव अम्लों, क्षारकों और लवणों के विलयन होते हैं। जब विद्युत धारा किसी चालक विलयन से प्रवाहित होती है तो क्या वो उस विलयन में कोई प्रभाव उत्पन्न करती है? चौदह दशमलव दो। Vidyut Dhaara Ke Rasayanik Prabhav. कक्षा सात में हमने विद्युत धारा के कुछ प्रभावों के बारे में सीखा था। क्या आप इन प्रभावों की सूची बना सकते हैं? जब विद्युत धारा किसी चालक विलयन से प्रवाहित होती है तो यह क्या प्रभाव उत्पन्न करती है? आइए पता लगाएँ। क्रियाकलाप चौदह दशमलव छह। दो बेकार सेलों से सावधानी पूर्वक कार्बन की छड़ें निकालिए। उनकी धातु की टोपियों को रेगमाल से साफ करके इन पर तांबे के तार लपेटिए और उन्हें एक Batterry से जोड़िए। चित्र चौदह दशमलव पांच। इन दो छड़ों को हम Electrod कहते हैं। कार्बन की छड़ों के स्थान पर आप लगभग 6 सेंटीमीटर लंबी लोहे की कीलें भी ले सकते हैं। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे चित्र 14.5 दर्शाया गया है। इस चित्र के माध्यम से जल से विद्युत धारा को प्रवाहित करके दिखाया गया है। आप इस चित्र में कार्बन की छड़, धातु की टोपी और जल को देख सकते हैं। पृष्ठ 177। किसी कांच के गिलास या प्लास्टिक के कटोरे में एक प्याला जल भरिए। जल को और अधिक चालक बनाने के लिए इसमें एक छोटा चम्मच भरकर साधारण नमक या नींबू के रस की कुछ बूंदें मिलाइए। अब इस विलयन में इलेक्ट्रोडों को डुबोइए। ये सुनिश्चित कीजिए कि कार्बन की छड़ों की धातु की टोपियाँ जल से बाहर रहें। तीन से चार मिनट तक प्रतीक्षा कीजिए। इलेक्ट्रोडों को ध्यानपूर्वक देखिए। क्या आप इलेक्ट्रोडों के समीप किसी गैस के बुलबुले देख पाते हैं? क्या हम विलयन में हो रहे परिवर्तनों को रासायनिक परिवर्तन कह सकते हैं? कक्षा सात में पढ़ी गई रासायनिक परिवर्तन की परिभाषा का स्मरण कीजिए। इस पृष्ठ पर बाईं ओर नीचे ब्रिटिश रसायनज्ञ विलियम निकलसन के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है।
सन 1800 में एक ब्रिटिश रसायनज्ञ विलियम निकलसन 1753 से 1815 उन्होंने ये दर्शाया कि यदि Electrod जल में डूबे हों तथा उनके द्वारा विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित की जाए तो ऑक्सीजन तथा हाइड्रोजन के बुलबुले उत्पन्न होते हैं। ऑक्सीजन के बुलबुले Batterry के धन टर्मिनल से जुड़े Electrod पर तथा हाइड्रोजन के बुलबुले दूसरे Electrod पर बनते हैं। किसी Chaalak विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित होने पर रासायनिक अभिक्रियाएँ होती हैं। इसके फलस्वरूप इलेक्ट्रोडों पर गैस के बुलबुले बन सकते हैं। इलेक्ट्रोडों पर धातु के निक्षेप देखे जा सकते हैं। विलयनों के रंग में परिवर्तन हो सकते हैं। ये रासायनिक अभिक्रिया उपयोग किए जाने वाले विलयन तथा इलेक्ट्रोडों पर निर्भर करती है। ये विद्युत धारा के कुछ रासायनिक प्रभाव हैं। बूझो ने ये परीक्षण करने का निश्चय किया कि क्या कुछ फल एवं वनस्पतियाँ भी विद्युत चालन करती हैं या नहीं। उसने एक आलू को दो बराबर भागों में काटा तथा संपरीक्षित्र के तांबे के तारों को इसमें निर्विष्ट कर दिया। तभी उसकी माँ ने उसे बुला लिया और वो आलू में निर्विष्ट किए गए संपरीक्षित्र के तारों को बाहर निकालना भूल गया। लगभग आधे घंटे के पश्चात जब वो वापस आया तो उसने देखा कि आलू में एक तार के चारों ओर नीला हरा सा धब्बा बन गया है, जबकि दूसरे तार के चारों ओर ऐसा कोई धब्बा नहीं है। चित्र चौदह दशमलव छह। आलू की चालकता का परीक्षण इस चित्र के माध्यम से दिखाया गया है। उसे इस प्रेक्षण पर बड़ा आश्चर्य हुआ और उसने पहेली के साथ इस क्रियाकलाप को कई बार दोहराया। उन्होंने पाया कि हर बार धन टर्मिनल से संयोजित तार के चारों ओर ही नीला हरा धब्बा बनता है। उन्होंने अनुभव किया कि यह खोज अत्यंत लाभप्रद है, क्योंकि इसका उपयोग किसी बॉक्स में छिपी Batterry या सेल के धन टर्मिनल की पहचान करने के लिए किया जा सकता है। उन्होंने अपनी इस खोज को बच्चों की एक पत्रिका में छपवाने का निश्चय किया। याद रखिए कि बूझों ने इस परीक्षण से प्रारंभ किया था कि आलू विद्युत चालन करता है या नहीं। पृष्ठ 178। उसने पाया कि विद्युत धारा आलू में एक रासायनिक प्रभाव उत्पन्न करती है। उसके लिए यह अत्यंत उत्तेजक खोज थी। वास्तव में विज्ञान में कभी-कभी ऐसे भी होता है कि आप खोज किसी चीज की कर रहे होते हैं और आप कुछ अन्य खोज कर लेते हैं। अनेक महत्वपूर्ण खोजें इसी प्रकार से हुई हैं।
पृष्ठ 178। चौदह दशमलव तीन, Vidyutlepan. स्मरण कीजिए, बिल्कुल नई साइकिल का हैंडल तथा पट्टियों के रिम कितने चमकदार होते हैं। तथापि यदि दुर्घटनावश इनमें खरोंच पड़ जाए तो चमकदार परत उतर जाती है और उसके नीचे की सतह इतनी चमकदार नहीं होती। आपने कुछ महिलाओं को ऐसे आभूषण पहने हुए भी देखा होगा जो देखने में सोने के प्रतीत होते हैं। तथापि लगातार उपयोग से इनकी सोने की परत उतर जाती है और नीचे की चांदी या किसी अन्य धातु की सतह दिखाई देने लगती है। इन दोनों ही परिस्थितियों में एक धातु के ऊपर दूसरी धातु की परत चढ़ी होती है। क्या आप जानते हैं कि एक धातु की सतह के ऊपर दूसरी धातु की परत किस प्रकार निक्षेपित कर दी जाती है? आइए इसे स्वयं करके देखें। क्रियाकलाप चौदह दशमलव सात। इस क्रियाकलाप के लिए हमें कॉपर सल्फेट तथा लगभग 10 सेंटीमीटर गुणा 4 सेंटीमीटर साइज़ की तांबे की दो प्लेट चाहिए। किसी स्वच्छ तथा सूखे बीकर में 250 ml आसुत जल लीजिए। इसमें चाय के दो चम्मच भरकर कॉपर सल्फेट घोलिए। अधिक चालक बनाने के लिए कॉपर सल्फेट विलयन में कुछ बूंदें तनु सल्फ्यूरिक अम्ल की डालिए। तांबे की प्लेटों को रेगमाल से साफ़ कीजिए। इन्हें पानी में धोकर सुखाइए। तांबे की प्लेटों को एक Batterry के टर्मिनलों से संयोजित कीजिए और उन्हें कॉपर सल्फेट के विलयन में डुबोइए। चित्र चौदह दशमलव सात। इस पृष्ठ पर ऊपर चित्र चौदह दशमलव सात के ज़रिए Vidyutlepan को दर्शाने वाला सरल परिपथ दिखाया गया है। इस चित्र में तांबे की प्लेट, कॉपर सल्फेट विलयन दिखाए गए हैं। परिपथ में लगभग 15 मिनट तक विद्युत धारा प्रवाहित होने दीजिए। अब विलयन में से इलेक्ट्रोडों को हटाइए तथा उन्हें ध्यानपूर्वक देखिए। क्या उनमें से किसी एक में आप कुछ अंतर पाते हैं? क्या आप इस पर कोई परत चढ़ी देखते हैं? इस परत का रंग कैसा है? Batterry के उस टर्मिनल को नोट कीजिए जिससे ये Electrod संयोजित हैं। Vidyutlepan के क्रियाकलाप को करने के पश्चात पहेली ने इलेक्ट्रोडों को आपस में बदलकर क्रियाकलाप को दोहराया।
आपके विचार से इस बार वो क्या प्रेक्षण करेगी? जब कॉपर सल्फेट विलयन में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है तो कॉपर सल्फेट कॉपर तथा सल्फेट में वियोजित हो जाता है। स्वतंत्र कॉपर यानी तांबा Batterry के ऋण टर्मिनल से संयोजित Electrod की ओर आकर्षित होता है तथा उस पर निक्षेपित हो जाता है। लेकिन विलयन से कॉपर के क्षय की पूर्ति कैसे होती है? दूसरा Electrod जो तांबे की प्लेट से बना है, समान मात्रा के कॉपर विलयन में घुल जाता है। इस प्रकार विलयन से जो कॉपर कम हुआ, वो विलयन में पुनः स्थापित हो जाता है और ये प्रक्रिया चलती रहती है। इसका अर्थ हुआ कि इस Vidyutlepan प्रक्रिया में एक Electrod से कॉपर दूसरे Electrod को स्थानांतरित होता जाता है। पृष्ठ एक सौ उनासी। बूझो को तांबे की केवल एक प्लेट ही मिल पाई, इसलिए उसने क्रियाकलाप 14.7 को तांबे की प्लेट के स्थान पर कार्बन की छड़ को Batterry के ऋण टर्मिनल से संयोजित करके किया। उसे कार्बन की छड़ पर तांबे की परत चढ़ाने में सफलता प्राप्त हो गई। विद्युत द्वारा किसी पदार्थ पर किसी वांछित धातु की परत निक्षेपित करने की प्रक्रिया को Vidyutlepan कहते हैं। ये विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव का एक सर्वाधिक सामान्य उपयोग है। Vidyutlepan अत्यंत उपयोगी प्रक्रम है। उद्योगों में धातु की वस्तुओं पर किसी दूसरी धातु की पतली परत विलेपित करने के लिए इसका व्यापक रूप में उपयोग किया जाता है। चित्र 14.8 विलेपित किए जाने वाली धातु की परत में कुछ ऐसे वांछित गुण होते हैं जो उस वस्तु की धातु में नहीं होते जिस पर निक्षेपण किया जाता है। उदाहरण के लिए अनेक वस्तुओं जैसे कार के कुछ भागों, स्नान गृह की टोंटी, गैस बर्नर, साइकिल का हैंडल, पहियों के रिम आदि पर क्रोमियम का लेपन किया जाता है। क्रोमियम चमकदार दिखाई देता है, यह संक्षारित नहीं होता। यह खरोंचों का प्रतिरोध करता है, तथापि क्रोमियम महँगा है तथा किसी पूरी वस्तु को क्रोमियम से बनाना आर्थिक दृष्टि से व्यावहारिक नहीं होता। इसलिए वस्तु को किसी सस्ती धातु से बनाया जाता है और इस पर केवल क्रोमियम की परत ही निक्षेपित कर दी जाती है। आभूषण बनाने वाले सस्ती धातुओं पर चांदी तथा सोने का Vidyutlepan करते हैं। ये आभूषण देखने में चांदी या सोने के प्रतीत होते हैं, लेकिन वास्तव में अपेक्षाकृत बहुत सस्ते होते हैं।
इस पृष्ठ पर चित्र 14.8 दर्शाया गया है। इस चित्र में कुछ विद्युत लेपित वस्तुएँ दिखाई गई हैं, जैसे मोटरसाइकिल का रिम, कार का बम्पर, साइकिल का हैंडल, ट्रे और उसमें रखे गिलास और कुछ सजावटी सामान। खाद्य पदार्थों के भंडारण के लिए उपयोग किए जाने वाले टिन के डिब्बों में लोहे के ऊपर टिन का Vidyutlepan किया जाता है। टिन लोहे से कम क्रियाशील होता है। इस प्रकार खाद्य पदार्थ लोहे के संपर्क में नहीं आते और खराब होने से बच जाते हैं। पुलों तथा स्वचालित वाहनों को प्रबल बनाने के लिए लोहे का उपयोग किया जाता है। तथापि लोहे में संक्षारित होने तथा जंग लगने की प्रवृत्ति होती है। अतः इसे संक्षारण तथा जंग लगने से बचाने के लिए लोहे पर जिंक की परत निक्षेपित कर दी जाती है। इस पृष्ठ पर महत्वपूर्ण जानकारी दी गई है। Vidyutlepan कारखानों में उपयोग किए जा चुके विलयनों का निपटारा किया जाना भी एक मुख्य समस्या है। ये एक प्रदूषणकारी अपशिष्ट है तथा पर्यावरण संरक्षण के लिए इस प्रकार के प्रदूषकों के निपटारे के लिए विशिष्ट दिशा निर्देश दिए गए हैं। पृष्ठ 180 प्रमुख शब्द, Electrod, Vidyutlepan, Suchalak, LED, Heen Chalak. आपने क्या सीखा? कुछ द्रव विद्युत के Suchalak हैं तथा कुछ Heen Chalak हैं। विद्युत चालन करने वाले अधिकांश द्रव अम्लों, क्षारकों तथा लवणों के विलयन होते हैं। किसी चालक द्रव में विद्युत धारा प्रवाहित होने पर रासायनिक अभिक्रियाएँ होती हैं। इसे विद्युत धारा का रासायनिक प्रभाव कहते हैं। विद्युत धारा द्वारा किसी पदार्थ पर वांछित धातु की परत निक्षेपित करने की प्रक्रिया को Vidyutlepan कहते हैं। अभ्यास एक, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। ए, विद्युत चालन करने वाले अधिकांश द्रव रिक्त स्थान, रिक्त स्थान तथा रिक्त स्थान के विलयन होते हैं। बी, किसी विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित होने पर रिक्त स्थान प्रभाव उत्पन्न होता है। सी, यदि कॉपर सल्फेट विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित की जाए तो कॉपर Batterry के रिक्त स्थान टर्मिनल से संयोजित प्लेट पर निक्षेपित होता है।
डी। विद्युत धारा द्वारा किसी पदार्थ पर वांछित धातु की परत निक्षेपित करने की प्रक्रिया को रिक्त स्थान कहते हैं। दो। जब किसी संपरीक्षित्र के स्वतंत्र सिरों को किसी विलयन में डुबोते हैं तो चुंबकीय सुई विक्षेपित होती है। क्या आप ऐसा होने के कारण की व्याख्या कर सकते हैं? तीन। ऐसे तीन द्रवों के नाम लिखिए जिनका परीक्षण चित्र 14.9 में दर्शाए अनुसार करने पर चुंबकीय सुई विक्षेपित हो सके। इस पृष्ठ पर चित्र 14.9 दर्शाया गया है। पृष्ठ 181। चार। चित्र 14.10 में दर्शाई गई व्यवस्था में बल्ब नहीं जलता। क्या आप संभावित कारणों की सूची बना सकते हैं? अपने उत्तर की व्याख्या कीजिए। इस पृष्ठ पर ऊपर चित्र 14.10 दर्शाया गया है। पांच। दो द्रवों ए तथा बी के विद्युत चालन की जांच करने के लिए एक संपरीक्षित्र का प्रयोग किया गया। ये देखा गया कि संपरीक्षित्र का बल्ब द्रव ए के लिए चमकीला दीप्त हुआ, जबकि द्रव बी के लिए अत्यंत धीमा दीप्त हुआ। आप निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि एक, द्रव ए द्रव बी से अच्छा चालक है। दो, द्रव बी द्रव ए से अच्छा चालक है। तीन, दोनों द्रवों की चालकता समान है। चार, द्रवों की चालकता के गुणों की तुलना इस प्रकार नहीं की जा सकती। छह, क्या शुद्ध जल विद्युत का चालन करता है? यदि नहीं तो इसे चालक बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं? सात, आग लगने के समय फायरमैन पानी के होज यानी पाइपों का उपयोग करने से पहले उस क्षेत्र की मुख्य विद्युत आपूर्ति को बंद कर देते हैं। व्याख्या कीजिए कि वे ऐसा क्यों करते हैं। आठ, तटीय क्षेत्र में रहने वाला एक बालक अपने संपरीक्षित्र से पीने के पानी तथा समुद्र के पानी का परीक्षण करता है। वो देखता है कि समुद्र के पानी के लिए चुंबकीय सुई अधिक विक्षेप दर्शाती है। क्या आप इसके कारण की व्याख्या कर सकते हैं? नौ, क्या तेज वर्षा के समय किसी लाइनमैन के लिए बाहरी मुख्य लाइन के विद्युत तारों की मरम्मत करना सुरक्षित होता है? व्याख्या कीजिए। दस, पहेली ने सुना था कि वर्षा का जल उतना ही शुद्ध है जितना कि आसुत जल, इसलिए उसने एक स्वच्छ कांच के बर्तन में वर्षा का कुछ जल एकत्रित करके संपरीक्षित्र से उसका परीक्षण किया। उसे ये देखकर आश्चर्य हुआ कि चुंबकीय सुई विक्षेप दर्शाती है।
इसका क्या कारण हो सकता है? ग्यारह, अपने आसपास उपलब्ध विद्युत लेपित वस्तुओं की सूची बनाइए। बारह, जो प्रक्रिया आपने क्रियाकलाप चौदह दशमलव सात में देखी, वो कॉपर के शोधन में उपयोग होती है। एक पतली शुद्ध कॉपर छड़ एवं एक अशुद्ध कॉपर की छड़ Electrod के रूप में उपयोग की जाती है। कौन सा Electrod Batterry के धन टर्मिनल से संयोजित किया जाए? कारण भी लिखिए। पृष्ठ एक सौ बयासी। विस्तारित अधिगम, क्रियाकलाप एवं परियोजनाएँ। एक, विभिन्न फलों तथा सब्जियों से होकर विद्युत चालन का परीक्षण कीजिए। अपने परिणामों को सारणीबद्ध करके प्रदर्शित कीजिए। दो, क्रियाकलाप चौदह दशमलव सात को Batterry के ऋण टर्मिनल से तांबे की प्लेट के स्थान पर जिंक की प्लेट संयोजित करके दोहराइए। अब जिंक की प्लेट के स्थान पर कोई अन्य धात्विक वस्तु लीजिए तथा क्रियाकलाप को पुनः दोहराइए। अपनी उपलब्धियों की अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए। तीन, ज्ञात कीजिए कि क्या आपके शहर में कोई Vidyutlepan की व्यापारिक इकाई है। वहाँ पर किन वस्तुओं का तथा किस प्रयोजन से Vidyutlepan किया जाता है। व्यापारिक इकाई में Vidyutlepan की प्रक्रिया हमारे क्रियाकलाप चौदह दशमलव सात में किए गए Vidyutlepan से अत्यंत जटिल है। ज्ञात कीजिए कि प्रयोग में आ चुके अपशिष्ट रसायनों का वे किस प्रकार निपटान करते हैं। चार, मान लीजिए आप एक उद्योग उपक्रमी हैं तथा आपको एक छोटी Vidyutlepan की इकाई स्थापित करने के लिए बैंक से ऋण दिया गया है। आप किन वस्तुओं का तथा किस प्रयोजन से Vidyutlepan करना चाहेंगे? पाँच, क्रोमियम Vidyutlepan से संबंधित स्वास्थ्य चिंताओं का पता लगाइए। इनको हल करने के लिए क्या प्रयत्न किए जा रहे हैं? छह, आप अपने लिए एक रोचक पेन बना सकते हैं। धातु की एक चालक प्लेट लीजिए और इस पर पोटेशियम आयोडाइड तथा स्टार्च का गीला पेस्ट फैलाइए। चित्र चौदह दशमलव एक एक में दर्शाए अनुसार प्लेट को एक Batterry से संयोजित कीजिए। अब तार के स्वतंत्र सिरे का उपयोग करते हुए पेस्ट पर कुछ अक्षर लिखिए। आप क्या देखते हैं? इस पृष्ठ पर सबसे नीचे चित्र चौदह दशमलव एक एक दर्शाया गया है।
पृष्ठ एक सौ तिरासी। इस विषय पर अधिक जानकारी के लिए इस वेबसाइट को देखिए electronics dot howstuffworks dot com slash L E D dot H T M. क्या आप जानते हैं एलईडीज यानी प्रकाश उत्सर्जक डायोड अनेक रंगों जैसे लाल, हरे, पीले, नीले, सफेद में उपलब्ध हैं तथा अनेक अनुप्रयोगों में इनका उपयोग बढ़ता जा रहा है, जैसे ट्रैफिक सिग्नल लाइट में प्रकाश के लिए एलईडीज का प्रयोग बढ़ता जा रहा है। श्वेत एलईडीज का एक गुच्छा एक साथ लगाने पर LED का एक प्रकाश स्रोत बनता है। LED प्रकाश स्रोत ऊर्जा की कम खपत करते हैं। ये प्रकाश बल्ब तथा प्रदीप्त नलिकाओं यानी ट्यूब लाइट से अधिक अवधि तक कार्य करते हैं, इसीलिए ये धीरे-धीरे पसंदीदा प्रकाश स्रोत बन रहे हैं। इसी के साथ 18 अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय 14 यहां समाप्त हुआ। वाचक बाबला कोछड़।
अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक। तकनीकी नियंत्रण बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग कुसुम लता, निर्माण एवं निर्देशन वंदना अरिमर्दन तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.